पिछले माह की 28 जनवरी को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में आई एनडीए सरकार सोमवार को विधानसभा में फ्लोर टेस्ट पर उतरेगी। नीतीश कुमार अपनी सरकार के लिए बहुमत पर वोटिंग का प्रस्ताव सदन में रखेंगे। फ्लोर टेस्ट को लेकर पक्ष और विपक्ष राजनीति गहमा गहमी चरम पर है। जदयू ने रविवार को अपने विधायक दल की बैठक बुलाई। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपने विधायकों को संबोधित किया। बिहार के विकास के लिए एकजुट रहने की बात कही। एक दिन पहले मंत्री श्रवण कुमार के आवास पर जदयू विधायक जुटे थे। भाजपा विधायकों को गया में आयोजित पार्टी के कार्यक्रम में जुटाया गया। कांग्रेस ने अपने सभी विधायकों को हैदराबाद में प्रवास करवाया हुआ है। हैदराबाद से वे सभी विधानसभा पहुंचेंगे। वहीं राजद ने अपने सभी विधायकों को तेजस्वी यादव के सरकारी बंगले में रखा हुआ है। विधानसभा में एनडीए सरकार के फ्लोर टेस्ट पर होने वाले मतदान के पहले विधानसभा अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी को अध्यक्ष के आसन से हटाने के लिए अविश्वास प्रस्ताव लाया जाना है। यह काम सेंट्रल हॉल में राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के दोनों सदनों के संयुक्त संबोधन के बाद होगा। राज्यपाल के विदा होने के बाद जब विधानसभा अध्यक्ष सदन में आएंगे, तब संसदीय कार्य मंत्री विधानसभा अध्यक्ष को पदमुक्त किए जाने का प्रस्ताव पढ़ेंगे। उसके बाद सत्ता पक्ष के सदस्य इसका समर्थन में अपनी सीट पर खड़े हो जाएंगे। विधानसभा अध्यक्ष को पदमुक्त किए जाने का प्रस्ताव विधानसभा सचिव द्वारा पढ़ा जाएगा और फिर विधानसभा अध्यक्ष को अपनी कुर्सी से हटना पड़ेगा। विधानसभा अध्यक्ष के आसन से हटते ही विधानसभा उपाध्यक्ष महेश्वर हजारी अध्यक्ष के आसन पर चले जाएंगे। इसके बाद फ्लोर टेस्ट की कार्रवाई आरंभ होगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपनी सरकार के लिए बहुमत का प्रस्ताव सदन में पढ़ेंगे। इसके बाद विधानसभा उपाध्यक्ष द्वारा इस विषय पर वोटिंग कराई जाएगी। वोटिंग के फलाफल के बाद नेता, नेता प्रतिपक्ष और मुख्यमंत्री सदन को संबोधित करेंगे। फ्लोर टेस्ट के क्रम में वोटिंग के परिणाम को ले सत्ता पक्ष और विपक्ष द्वारा अलग अलग दावे किए जाने का दौर भी चल रहा है। सत्ता पक्ष का कहना है कि बहुमत का आंकड़ा हमारे पास काफी सहजता से है, हमारे सारे विधायक हमारे साथ ही हैं। वहीं विपक्ष खेला होने का दावा कर रहा है। विपक्ष का दावा है कि सत्ता पक्ष के विधायक हमारे संपर्क में हैं। अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा हो रही है कि आखिर किसकी सरकार बनी रहेगी, किसकी सरकार गिरेगी, क्या होगा। यहाँ पर नियुक्तियों को लेकर यह लगातार मामला चर्चाओं का विषय बना हुआ है। इसी व, इसी वजह से सबकी नजरें इस वक्त फिलहाल बिहार की राजनीति पर बनी हुई हैं।